किसान भाइयों नमस्कार, मैं farmer Rahul Patel Panchavati organic farm में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूँ। किसान भाइयों, आज की तारीख है 18 अप्रैल 2020 और ये हमारे केले की पेड़ी है और आप लोग देख रहे हैं इसमें अब कुछ घार आना शुरू हो गया है। करीब करीब साढ़े आठ आठ साढ़े आठ सौ पौधे हैं इसमें टोटल, क्योंकि ये इसमें हमने पेड़ी है और इसमें करीब कहीं कहीं पर दो पौधे भी हमने छोड़ा है और इस तरीके से कुल मिलाकर आठ साढ़े आठ सौ पौधे यहाँ पर होते हैं। तो घार में जो एक सबसे बड़ी समस्या आती है बनाना बीटल की, उसका कुछ असर यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसमें कीड़ा होता है जो इस नई निकलने वाली घार में अंदर गोफे में रहता है और वहाँ से केले के फल में कुतर कुतर कर खाता है, जिसकी वजह से इसमें दाग लग जाता है। और किसान भाइयों, जैसे जैसे केले का फल बड़ा होता जाएगा, ये निशान भी उसी हिसाब से बढ़ता जाएगा। और आर्थिक दृष्टि से सबसे ज़्यादा नुकसान यही कीड़ा करता है। और केले में और कीड़ों की बात करें तो इसमें एक कीड़ा और लगता है जो केला बैठाने के बाद से ही उसका प्रभाव रहता है। इसके पत्तियों को खाता है, जिसमें पत्तियों में छेद हो जाता है और कभी-कभी जब ज़्यादा मात्रा में ये कीड़े लग जाते हैं तो पूरी की पूरी पत्तियाँ साफ़ कर देते हैं और उससे ग्रोथ पर इसका प्रभाव पड़ता है। लेकिन ये जो बनाना बीटल है, ये जब केले में घार आती है और उस समय इसमें केले के गोफों में ऊपर की तरफ उसी में अंदर बैठा रहता है, तो उसी में ये इस तरीके से उसको काट कर खाता है, जिसकी वजह से इसका देखने में फल बहुत ख़राब लगता है और उसका हमें उचित रेट नहीं मिलता, या यूँ कहें कि बहुत ही कम रेट मिलता है। और यदि मार्केट में केले की पर्याप्त मात्रा में उपलब्धता है तो वो मार्केट में आपके उस केले की डिमांड भी नहीं रहेगी। इस कीड़े से बचाव के लिए, क्योंकि अभी ये अप्रैल महीना चल रहा है और इसको और पेड़ी हमने अगस्त में छोड़ी थी और कहीं-कहीं पर इसमें अब घार आना शुरू हो गया है, तो अभी से हमने पहला जो स्प्रे लिया है वो एक हल्की दवा का लिया है, जिसमें हमने प्रोफेक्स सुपर नाम से आता है, जिसमें प्रोफेनोफास और साइपरमेथ्रिन का कॉम्बिनेशन होता है। उसको हमने 25 एम एल प्रति 15 लीटर की टंकी के हिसाब से प्रयोग किया है। और इसका जो हमें स्प्रे करना होता है उसका ये तरीका है, ये केले के ऊपर का जो गोफा होता है उसी में से हमें स्प्रे करते आना है। उसमें ऊपर से नीचे की तरफ हम स्प्रे करते हैं या नीचे से ऊपर की तरफ इसमें स्प्रे करते हैं, जिससे गोफे की हर गांठ में थोड़ा-थोड़ा दवा पहुंच जाए, क्योंकि ये जो कीड़ा होता है ये इसी गोफे में बैठा रहता है और गोफे और केले के जो कोमल पत्ते होते हैं उन्हीं को ये खाता है।
किसान भाइयों, वैसे तो ये कीड़ा दिखाई नहीं देता है, लेकिन यदि आपको ये पता करना हो कि हमारे केले में या हमारी फसल में इसका प्रभाव हुआ है या नहीं हुआ है, तो उसका एक सबसे सरल तरीका ये है कि आप इसकी जो नई निकलने वाली पत्तियां हैं उन पर निगाह दौड़ाइए और यदि नई निकलने वाली पत्तियों में ये कीड़ा उसमें कुछ खाया है या उसको कुतरा है तो आप समझ सकते हैं कि इसमें हमारे पौधे में बनाना बीटल मौजूद है। जैसे एक ये नई पत्ती आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर इस तरीके से एक कीड़ा यहाँ और यहाँ पर इस तरीके से कुछ हल्के हल्के दाग बने हुए हैं कि ये पत्तियों को तभी खाता है जब ये पत्तियाँ एकदम नई निकली होती हैं और काफ़ी कोमल होती हैं, और जब ये पत्तियाँ पुरानी हो जाती हैं या घार पुरानी हो जाती है तो उसके बाद उस पर कोई प्रभाव इसका नहीं पड़ता है और केवल केवल ये नई पत्तियों को खाता है। जैसे आप लोग देख सकते हैं, ये पत्ती ये पूरी की पूरी नई पत्ती थी और इसमें कि एकदम बीच में गोफे में पहले से था और इसने इस तरीके से कुतर कुतर कर पत्तियों को ख़राब कर दिया है। और यदि ये पत्तियों को खाता है तब तक तो इसमें दवा ना डालें तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि इसमें हल्का फुल्का थोड़ा सा नुकसान केवल पत्तियों पर आता है। लेकिन यदि ये नई निकलने वाली घार में भी इसका प्रभाव आ जाता है तो इससे हमें आर्थिक नुकसान होगा। तो इसके लिए हमें पहले से सचेत हो जाना है। किसान भाइयों, इसमें हमने दो दिन पहले दवा का स्प्रे किया था और उस समय ये वाली जो घार आप लोग देख रहे हैं ये केवल बाहर की तरफ लटकी हुई थी। उस समय हमने इस पर दवा का स्प्रे किया था, लेकिन जो इसमें कीड़े होते हैं वो इसके गोफे में होते हैं और शुरुआती अवस्था में इसमें पहले से मौजूद थे, इसलिए आप लोग देख सकते हैं इसमें फलों में कीड़ों ने कुछ नुकसान कर दिया है और इस तरीके से देख सकते हैं इस फलों पर दाग बना हुआ है। तो इस तरीके से फलों में दाग ना पड़े इसके लिए ज़रूरी है कि घार निकलने से पहले ही हम प्रत्येक गोफे में इस दवा का स्प्रे कर दें। किसान भाइयों, इस कीड़े के लिए प्रोफेक्स सुपर नाम की जो दवा आती है इसमें प्रोफेनोफास और साइपरमेथ्रिन का कॉम्बिनेशन है। किसान भाइयों, एक दूसरी दवा हमला 550 नाम से आती है या इथेल 505 करके आती है या ऐसे और भी आती हैं जिसमें क्लोरोसाइपर का कॉम्बिनेशन होता है, हम उस दवा का भी प्रयोग कर सकते हैं। और एक दवा और आती है इमेमेक्टिन बेंजोएट, जिसका प्रयोग भी हम कर सकते हैं। इससे जो कुतरने वाले कीड़े होते हैं उसका काफ़ी अच्छा कंट्रोल होता है। और इसी तरीके से और भी जो दवाएं कुतरने वाले कीड़ों के लिए काम में लाई जा सकती हैं उन दवाओं का इस पर बनाना बीटल पर भी प्रभाव पड़ेगा, उसका प्रयोग हम इसमें कर सकते हैं। और ये बहुत बड़ी समस्या नहीं है कि ऐसा नहीं है कीड़े कंट्रोल नहीं होंगे, लेकिन कम से कम आपको दो या तीन स्प्रे इसमें लेना होगा और एक स्प्रे घार आने से पहले और दूसरा स्प्रे घार आने के बीच बीच में दो स्प्रे और लेना होगा। और किसान भाइयों, इस कीड़े के बारे में एक ख़ास बात और बता दें कि ये कीड़ा जो होता है ये उड़ भी सकता है और धूप निकल जाने पर ये कीड़ा गोफे में और अंदर की तरफ चला जाता है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए यदि बड़ा खेत है तो कम से कम दो लोग दो तरफ से स्प्रे करें और इसका स्प्रे सुबह एकदम सुबह सुबह किया जाए, जिससे धूप निकलने से पहले ही यदि पूरे खेत में दवा का स्प्रे हो जाता है तो इस कीड़े को कंट्रोल करने के लिए और भी अच्छा उपाय होगा। और यदि हम कांटेक्ट बेस की दवाओं का स्प्रे करते हैं तो हमें इन सावधानियों को ध्यान में रखना होगा। लेकिन यदि हम इसमें इमामेक्टिन बेंजोएट या और कोई भी सिस्टेमिक दवा का प्रयोग करते हैं तो उसके लिए हमें इस बात का कोई बहुत ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है कि हम इसमें दवा सुबह ही स्प्रे करें या कीड़ों के ऊपर ही पड़े, क्योंकि ये दवाएँ ऐसी हैं कि आप इसका स्प्रे करेंगे तो कीड़े पत्तियों को जब भी कुतरेंगे तो उसमें मौजूद जहर की वजह से कीड़े मर जाएंगे। तो किसान भाइयों, पहला स्प्रे तो हमने इसमें साइपरमेथ्रिन और प्रोफेनोफास का लिया है। और स्प्रे करने का जो तरीका है आप लोग देख सकते हैं। इसमें स्प्रे हम ऊपर की तरफ से करेंगे और ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे या नीचे से ऊपर की तरफ जाएंगे, लेकिन इसमें हर गोफे में, हर पत्ते के कॉर्नर में दवा पहुंच जानी चाहिए। और आप लोगों को हम कुछ कीड़े का वीडियो भी दिखा देते हैं। इसमें स्प्रे के दौरान जो कीड़े बाहर निकले थे, ये कीड़े बहुत ही छोटे होते हैं और ये कीड़े उड़ते भी हैं और इस तरीके से ये कीड़े होते हैं, ये छोटे-छोटे और कुतर कर खाते हैं। किसान भाइयों, ये हमारे केले की पहली पेड़ी है। इससे पहले हम इसमें एक फसल काट चुके हैं और ये इस बार पेड़ी है। और इसमें हमने कहीं-कहीं पर दो और मैक्सिमम दो पौधे को इसमें रखा है और ये हमारा छः बाई छः पर लगा हुआ है। और इसमें आप देख सकते हैं हमने इसमें टिलर से नाली भी बनाया है और टिनल, टिलर से भी दो फीट की चौड़ाई में नाली बनाया है और बीच में ये चार फीट का चौड़ा बेड बन गया है। तो इस तरीके से इसमें जो बीच में इसकी पत्तियां और तना थे उन सबको रख कर इस पर हमने मिट्टी चढ़ा दिया है। तो इस तरीके से ये हमारा पेड़ी अब कहीं-कहीं पर घार लेना शुरू कर दिया है।
इन तरीकों को अपनाकर केले की फसल को बनाना बीटल की समस्या से छुटकारा दिलाया जा सकता है। आज की वीडियो में बस इतना ही, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। और आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर खेतीबाड़ी से संबंधित नई नई जानकारियाँ आप लोगों को मिलती रहेंगी। एक नई वीडियो के साथ जल्द ही आप लोगों से मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।